तो स्वागत है दोस्तों आज के इस नए वीडियो में। मैं हूं निखिल। हम लोग class 10 science का chapter number 3 metals and non metals पढ़ रहे थे और इस वाले पार्ट में हम लोग जानेंगे एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल, जिसमें हम लोग जानने वाले हैं minerals एंड ores के बारे में, साथ साथ मेटल्स को रिएक्टिविटी के आधार पर किस किस ग्रुप में बांटा, कैसे कैसे ग्रुप में बांटा जाता है वो चीज़ हम लोग समझने वाले हैं। साथ साथ लास्ट में ये भी समझेंगे कि ores का इनरिचमेंट कैसे किया जाता है। तो ये सारे चीज़ हम लोग इसमें पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं occurrence of मेटल। तो मेटल्स में हम लोग अभी मेटल्स नॉन मेटल्स सबके बारे में, केमिकल प्रॉपर्टीज, आयोनिक कंपाउंड, ये सारे चीज हम लोगों ने देख लिया। लेकिन ये मेटल्स आता कहाँ से है, ये हमें मिलेगा कहाँ से? तो इसका मेजर सोर्स जो मेटल्स का होता है वो दो जगह से ही आता है। पहला हो गया अर्थ क्रस्ट या फिर सी वाटर। अर्थ क्रस्ट का मतलब हो गया कि अर्थ के सरफेस। अर्थ के सरफेस में या तो आप डायरेक्टली कहीं पे इसका मिनरल का स्टॉक है वहां से आप उठा सकते हो, या फिर उसको डिग करके खोद के वहां से निकालते हो। ऑब्वियस सी बात है कि minerals के फॉर्म पे निकलेगा, अभी वो आएगा, उसको हम लोग रिफाइन करेंगे तो फिर हम लोग मेटल्स मिलेगा। या फिर दूसरा तरीका हो गया अर्थ क्रस्ट से ऐसे ले सकते हैं, या फिर हम लोग सी वाटर से ले सकते हैं। सी वाटर में भी बहुत ज़्यादा minerals का डिपॉजिट होता है, जिसको हम लोग रिफाइन करके एक्सट्रैक्ट करके हम लोग मेटल्स का फॉर्म में लेके आते हैं, उसको वहां से हम लोग को मेटल मिलता है। तो मेटल जितने भी होते हैं पीरियोडिक टेबल में आप देख सकते हो इतने सारे मेटल्स हैं, उन सब का एक्सट्रैक्शन हम लोग कहाँ से करते हैं? या तो उसका दो ही सोर्स है, या तो हम लोग अर्थ क्रस्ट से ले सकते हैं या तो सी वाटर से ले सकते हैं। ठीक है, अब जैसे कि एलिमेंट का बात कर लो तो मेटल्स का बात कर लो तो जैसे आयरन हो गया, ठीक है, Fe iron, ये हम लोग अर्थ क्रस्ट से आयरन ores मिलते हैं, वहां से हम लोग अर्थ क्रस्ट से ले सकते हैं। ठीक है, सी वाटर का अगर एग्जाम्पल, एक एक एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं, तो सी वाटर का अगर एग्जाम्पल ले तो सी वाटर से हमें साल्ट प्राप्त होता है NaCl। अब वहां से हम लोग सोडियम वहां से एक्सट्रैक्ट निकालते हैं। तो अगर सोडियम निकालना है तो सी वाटर की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, अगर हम लोग को आयरन निकालना है तो उसी तरह से मैग्नीज हो गया, मैग्नीशियम हो गया, ये सब अर्थ क्रस्ट से मिलता है। उस तरह से क्लोरीन तो खैर नॉन मेटल हो गया, वो क्लोरीन भी आप ले सकते हैं, और भी मैग्नीशियम मिल जाता है, Mg मिल जाता है, ये सब चीज़ हम लोग को सी वाटर से ही मिल जाता है। साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो सी बेड पे जो समुद्र का जो तल होता है वहाँ पे भी minerals के मिलते हैं वहाँ पे, तो वहाँ से भी हम लोग एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो मेजर सोर्स पूरे अर्थ पे हम लोग को मेटल्स का यही हो गया, अर्थ क्रस्ट ले लो, अर्थ का सरफेस ले लो, या फिर सी वाटर से हम लोग को मिल जाएगा। ठीक है, तो अब हम लोग समझते हैं minerals एंड ओर क्या होता है। अभी मैं मिनरल सब बोल रहा था, मिनरल का मतलब क्या होता है? तो मिनरल का डेफिनेशन की अगर हम लोग बात करें तो एलिमेंट और compound which occur naturally in on the earth crust are known as mineral. ठीक है, तो अर्थ क्रस्ट पे अगर हम लोग बात करें, अर्थ क्रस्ट का मतलब क्या हो गया? अर्थ का सरफेस। ठीक है, जो अर्थ है ऊपर का जो सॉलिड लेयर होता है, ऊपर का जो लेयर होता है उसको अर्थ क्रस्ट बोलते हैं। उसके नीचे हमें मैग्मा मिलेगा, फिर उसके बाद कोर मिलेगा।
तो अर्थ का जो सबसे ऊपर वाला जो लेयर है, सॉलिड लेयर है जिस पे हम लोग रहते हैं, इसमें जितने भी एलिमेंट और कंपाउंड नेचुरली हमें फाउंड होते हैं उन सबको हम लोग मिनरल कहेंगे। तो अर्थ पे चलते हैं तो हमें मिट्टी मिलता है, तो क्या मिट्टी मिनरल में आएगा? हाँ, मिट्टी मिनरल में आएगा। बालू मिलता है, क्या वो मिनरल में आएगा? हाँ, बालू भी मिनरल में आएगा। या फिर कहीं पहाड़ पे चले गए तो कोई चट्टान मिल रहा, रॉक्स मिल रहे हैं, ना तो वो सैंड के कैटेगरी में है ना वो सॉइल कैटेगरी में, क्या वो मिनरल कराएगा? हाँ, वो भी मिनरल कराएगा। ठीक है, तो अर्थ क्रस्ट पे पूरे सरफेस पे जितने भी तरह के आपको मिट्टी मिले, बालू मिले, कुछ भी मिल जाए, वो सब के सब मिनरल में आ जाते हैं, क्योंकि कोई ना कोई एलिमेंट से तो वो बना हुआ है ही। ऐसा तो नहीं है कि वो कोई अलग सा चीज है, वो किसी ना किसी एलिमेंट से तो बना हुआ है, तो किसी न किसी एलिमेंट से बना हुआ है या फिर वो कोई कंपाउंड है। अब जैसे ही जितना बालू होता है वो सिलिकॉन ऑक्साइड से बना, सिलिकॉन डाइऑक्साइड से, सिलिका से बना होता है, तो सिलिकॉन भी तो एलिमेंट है, ऑक्सीजन भी तो एलिमेंट है, तो उसी से बना हुआ है। या फिर कहीं मिल जाएगा आपको आयरन ऑक्साइड का कहीं पूरा खान है, तो आयरन भी तो एलिमेंट है, ऑक्सीजन भी तो एलिमेंट है, तो कहीं ना कहीं हर जगह जितना पूरा अर्थ क्रस्ट है वो पूरा का पूरा मिनरल से ही बना हुआ है और उसमें कोई ना कोई एलिमेंट तो होंगे ही। तो इस तरह से अगर कहीं पे भी पूरे अर्थ क्रस्ट पे अगर कोई मिनरल कंपाउंड हमें कोई भी चीज मिलता है, कोई भी हम रॉक ले लें, कोई हर चीज ही बना हुआ है, वो हर चीज को हम लोग मिनरल कहेंगे। तो सारे को अगर मिनरल कहेंगे तो हम लोग एक्सट्रैक्ट कहाँ से कहेंगे? तो अभी आता है ओर का कंसेप्ट। एट सम प्लेसेस, अब ओर का कंसेप्ट जितना अर्थ क्रस्ट पे जितना कुछ है वो सब कुछ आ गया मिनरल में। अब यहाँ पे ओर की बात करो, at some places mineral contains a very high percentage of particular metal and the metal can be profitable extracted from it. These mineral are known as ores. ठीक है, अब होता यह है कि बालू तो हर जगह है, ठीक है, अब बालू हर जगह है, हमको नदी किनारे ही बालू मिल रहा है, समुद्र किनारे ही बालू मिल रहा है, या फिर रेगिस्तान में चल गए वहां पर ही बालू मिल रहा है। लेकिन सिलिकॉन का जो अगर हमें सिलिकॉन निकालना है तो सिलिकॉन का जो कंसंट्रेशन है वो बहुत अच्छा क्वालिटी का हमको सी लेवल के पास नहीं मिल रहा है। ठीक है, रेगिस्तान में चल गए वहां पे भी नहीं मिल रहा है, लेकिन एक पार्टिकुलर एक एरिया है जहां पे डिपॉजिट है सैंड का, वहां पे क्वालिटी मिल रहा है। हम अगर उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं तो बहुत हाई अमाउंट में हमें सिलिकॉन प्राप्त होगा। उस सिलिकॉन डाइऑक्साइड, हर जगह सिलिकॉन डाइऑक्साइड है, SiO2 ही सैंड बना रहता है, सिलिका से बनाता है, सिलिकॉन हमको हर जगह से मिल जाएगा, लेकिन हमें प्रॉफिट सबसे अधिक एक पार्टिकुलर जगह से हो रहा है। तो उस पार्टिकुलर जगह पे जो मिनरल मिल रहा है सिलिकॉन का, उसको हम लोग कहेंगे वो ओर हो गया। ठीक है, किसी भी जगह से अगर हम लोग प्रॉफिटेबली एक्सट्रैक्ट कर पा रहे हैं किसी मिनरल से कोई मेटल को या फिर नॉन मेटल को या फिर किसी पार्टिकुलर एलिमेंट को, तो उस पार्टिकुलर एलिमेंट का वो ओर कहलाएगा। ठीक है, अब जैसे आयरन का हम बात करते हैं, आयरन हर मिट्टी में, आपके गमले में जो मिट्टी है उसमें आप पौधा लगा के रखे हो, क्या उसमें आयरन नहीं है? हाँ आयरन है। क्या उसमें प्रॉफिटेबल आप आयरन निकाल सकते हो? नहीं निकाल सकते हो। हार्डली कितना होगा, लेस देन 1% होगा। अब लेस देन 1% मतलब 1 kg आप मिट्टी को पूरा प्रोसेस करने जाओ, हर चीज करने जाओ, दुनिया भर का खर्चा होगा, आयरन तो निकलेगा लेकिन उसमें खर्चा बहुत ज्यादा आएगा। और कितना आयरन निकलेगा? लेस देन 1%, मतलब कि 1 kg लेने गए तो 1 ग्राम से भी कम आयरन निकलेगा। तो ये तो प्रॉफिटेबल नहीं ना हुआ। लेकिन आयरन का जहां पे माइंस है, ठीक है, माइंस का मतलब है कि एक ऐसा डिपॉजिट हमको मिल गया आयरन ओर का जहां पे आयरन ओर भरा पड़ा हुआ, दूसरा एलिमेंट कम है वहां पे, ना के बराबर है। अगर वहां से निकालते हैं तो पता चला उसमें 20% 25% आयरन कंटेंट है। तो वहां से निकालेंगे तो 1 kg निकालेंगे तो 20-20 ग्राम हमको आयरन निकलने लगेगा। तो वहां पे ना इकोनॉमिकली वाइबल होगा। तो यही कंसेप्ट है, जहां से हम लोग प्रॉफिटेबल इन मिनरल में से एलिमेंट को निकाल पाते हैं, वैसा मिनरल जहां से हम लोग प्रॉफिटेबली निकाल लेते हैं और हाई परसेंटेज ऑफ वहां पे पार्टिकुलर एलिमेंट है, तो उस तरह के मिनरल को हम लोग कहेंगे ores. ठीक है, अब मान लो कि ये पूरा अर्थ क्रस्ट है, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, ये पूरा अर्थ क्रस्ट है, यहाँ पे जो मिला वो आयरन का है, Fe लिख दिया, यहाँ पे लिखा वो एल्यूमिनियम का मिल रहा है, यहाँ पे लिख दिए तो वो टाइटेनियम का मिल रहा है। तो जितने भी ores मिल रहे हैं, यहाँ पे आयरन ओर मिल रहा है, यहाँ पे एल्यूमिनियम का ओर मिल रहा है, यहाँ पे टाइटेनियम का ओर मिल रहा है, तो जितने भी और भी बाकी जगह मिल रहे हैं, ठीक है, कुछ है यहाँ पे मिक्स है, ठीक है, तो जितने भी ores होते हैं वो सारे के सारे मिनरल कहलाएंगे, ठीक है ना। जितने भी ores है वो सारे के सारे मिनरल कहलाएंगे, लेकिन जितने minerals है वो सब ओर नहीं कहलाएंगे, ठीक है। ores क्या कहेंगे, जितने भी ores है वो तो मिनरल है ही, मिनरल का ही ना पार्ट हो गया और, ठीक है। तो यही चीज है समझने का। तो ores भी आपको समझ में आ गया होगा, minerals भी आपको समझ में आ गया, उम्मीद करता हूँ कंसेप्ट क्लियर होगा। ores का वही हो गया, at some places mineral contains a very high percentage of particular metal, किसी पार्टिकुलर मेटल का बहुत हाई परसेंटेज होना चाहिए, एक बात। दूसरा बात, वहां से हाई परसेंटेज है लेकिन हम प्रॉफिटेबली एक्सट्रैक्ट वहां से नहीं कर पा रहे तो भी वो और नहीं कहलाएगा। दोनों कंडीशन सेटिस्फाई करना चाहिए, पहले ही तो उसका परसेंटेज बहुत हाई हो जाए, और दूसरा वहां से हम लोग उसको प्रॉफिटेबली, कम लागत लगे लेकिन वहां पे प्रोडक्ट हमें ज्यादा मिले, ज्यादा आसानी से हम वहां पे निकाल लें और कम खर्चे में वहां से हम लोग निकाल लें। लैब में निकालना थोड़ी, एक आध ग्राम थोड़ी निकालना है, यहाँ पे हमको इंडस्ट्री लगाना है, आयरन ही आयरन हमको चाहिए, तो वहां पे हमें सस्ता मिलना चाहिए ना, तो प्रॉफिटेबली वहां से अगर हम लोग निकाल सकते हैं तो उस कंडीशन में उस पर्टिकुलर मिनरल को हम लोग ओर कहेंगे, ठीक है। तो क्या आयरन ओर जो हेमाटाइट होता है, मैग्नेटाइट होता है, क्या ये मिनरल है? हाँ मिनरल है, लेकिन जितने मिनरल है वो हेमाटाइट और मैग्नेटाइट नहीं है, क्योंकि वो आयरन के मिनरल हो सकते हैं, वो उसमें बहुत कम परसेंटेज हो, वहां से आप नहीं निकाल सकते। तो ये चीज आपको समझने का है। तो जितने भी ores होते हैं वो सब मिनरल कहलाएंगे, लेकिन जितने मिनरल है वो सारे ores नहीं कहलाएंगे।
अब extraction of metal की बात करते हैं तो यहाँ पे जितने भी मेटल्स हैं, यहाँ पे मैं रिएक्टिविटी सीरीज को फिर से लगा दिया हूँ, तो बहुत सारे मेटल्स हैं जो कि हाई रिएक्टिव होते हैं, मेटल्स ऑफ हाई रिएक्टिविटी। जैसे मैंने बताया था कि रिएक्टिविटी सीरीज वाला वीडियो तो आपने देखा होगा, नहीं देखा तो लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो प्लेलिस्ट का लिंक है, वहां से आप देख सकते हो। और यहाँ पे आप देखो तो जो सबसे ऊपर के एलिमेंट होते हैं ये सब बहुत हाई रिएक्टिव होते हैं, और जो सबसे नीचे के होते हैं वो सबसे लो रिएक्टिव होते हैं, मिडिल वाले मेटल मिडिल रिएक्टिविटी के होते हैं। तो यही चीज इसमें दिखाया गया कि तो पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, एल्यूमिनियम ये सब हाई रिएक्टिव वाले मेटल्स होते हैं, ठीक है। तो इस तरह का एक डिस्ट्रीब्यूशन किया हुआ, अभी क्यों डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है ये अभी काम आएगा, अभी समझ में आएगा थोड़ा देर में, 2 मिनट बाद। और जो मिडिल रिएक्टिविटी होती है वो जिंक से लेकर मर्क्यूरी तक की मिडिल रिएक्टिविटी वाले आते हैं, और जो सबसे लीस्ट रिएक्टिविटी होते हैं वो लीस्ट रिएक्टिविटी। यहाँ पे आप देखते हो तो metal of high reactivity, metal of medium reactivity, metal of low reactivity. ध्यान रखने के लिए याद करने की जरूरत नहीं, बस आप याद रख लो कि जो रिएक्टिविटी सीरीज के ऊपर वाले जो एलिमेंट्स है, मेटल्स जो है, जैसे पोटेशियम हो गया, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, तो ये सब जो ऊपर वाले जो एलिमेंट्स हैं यहाँ पे मेटल्स जो दिए हुए हैं वो सारे मोस्ट रिएक्टिव होते हैं। जो सबसे लास्ट में सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनम ये सब लीस्ट रिएक्टिव होते हैं, और जो मिडिल के बच गए वो मीडियम रिएक्टिविटी के मेटल्स होते हैं। ओके, अब यहाँ पे समझ आएगा मेटल्स ऑफ हाई रिएक्टिविटी का मैं बात कर रहा हूँ, तो इसके आधार पे on the basis of reactivity, reactivity के आधार पे मेटल्स को तीन कैटेगरी में बांटा, जैसे मैंने बताया अभी, हाई रिएक्टिविटी वाला, मीडियम रिएक्टिविटी वाला और लो रिएक्टिविटी वाला। हाई रिएक्टिव वाला बहुत हाई रिएक्शन करेगा, मीडियम वाला मीडियम रिएक्शन करेगा, लो वाला बहुत कम रिएक्शन करेगा या ना करेगा। तो मेटल जो टॉप में हो गया जैसे सोडियम, पोटेशियम, ये सब हाई रिएक्टिव होता है, ये नेचर में फ्रीली नहीं मिलता है, ठीक है। हाई रिएक्टिविटी है इसलिए कोई ना कोई कंपाउंड बना के बैठेगा, या तो ऑक्साइड का कंपाउंड बना ले, या क्लोराइड का बना ले, या फिर ब्रोमाइड बना ले, या किसी का सल्फेट बना ले, या किसी न किसी के साथ कंपाउंड के रूप में ही मिलेगा, ठीक है। तो ये फ्रीली आपको एलिमेंट डायरेक्टली जो मेटल्स है ये फ्रीली, मतलब सोडियम आपको फ्रीली कहीं मिल जाए ऐसा हो ही नहीं सकता, पूरे अर्थ क्रस्ट पे ये ऐसा नहीं संभव है। अब बात करेंगे मेटल्स ऑफ मीडियम रिएक्टिविटी का। तो हाई रिएक्टिविटी वाला नहीं मिलता है फ्री में, फ्रीली नहीं मिलता है कहीं पे भी अर्थ क्रस्ट में। मीडियम रिएक्टिविटी का जो एलिमेंट आते हैं जैसे कि जिंक हो गया, आयरन हो गया, लेड हो गया, ये मॉडरेट रिएक्टिव होते हैं। ये जो मेटल्स है ये ऑक्साइड के फॉर्म पे, सल्फाइड के फॉर्म पे, कार्बोनेट के फॉर्म पे मिलेगी, ठीक है। तो पहला वाला जो कंडीशन है ये तो मिलेगा ही नहीं जल्दी, ठीक है। ये किसी भी फॉर्म पे रह सकते हैं, क्लोराइड के फॉर्म पे, जैसे सोडियम सोडियम क्लोराइड के फॉर्म पे रहेगा, पोटेशियम क्लोराइड के फॉर्म पे रहेगा, magnesium hydroxide, magnesium sulphate, calcium carbonate, ये सब के फॉर्म पे रहेगा, ठीक है। लेकिन जो मीडियम रिएक्टिविटी वाला है ये निश्चित निश्चित या तो ऑक्साइड के फॉर्म पे रहेगा, या सल्फाइड के फॉर्म पे रहेगा, या कार्बोनेट के फॉर्म पे रहेगा, ठीक है। तो जैसे आयरन है, आयरन ऑक्साइड के फॉर्म पे ये मिलता है Fe2O3 या Fe3O4, यही दोनों इसका मेन इसका ores होते हैं, तो ये इस फॉर्म पे मिलता है। जिंक है, जिंक सल्फेट के फॉर्म पे मिलेगा, जिंक ऑक्साइड के फॉर्म पे मिलेगा, तो ये सब चीज ऑक्साइड, कार्बोनेट इसके फॉर्म पे मिलेगा।
अब हम बात करते हैं minerals metals of low reactivity. जो लो रिएक्टिविटी वाला है वो कैसे मिलता है, जैसे कि एग्जांपल हो गया गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम, कॉपर भी समटाइम्स ये जो है फ्री स्टेट में आपको मिल सकता है नेचर में। जैसे कि गोल्ड है, सिल्वर है, प्लेटिनम, ये तीनों तो फ्री स्टेट में काफी हद तक मिल भी जाता है। कॉपर एंड जो सिल्वर होता है वो थोड़ा सा रिएक्टिविटी थोड़ा सी ज़्यादा हो जाती है, इस कारण से वैसे तो लो रिएक्टिविटी वाले है लेकिन लो रिएक्टिविटी वाले में भी थोड़ी सी ये रिएक्टिविटी इनकी ज़्यादा होती है, इसलिए थोड़ा सल्फाइड गैस फॉर्म पे या फिर फ्रीली उतना नहीं मिल पाता है, लेकिन गोल्ड एंड प्लेटिनम तो ये आराम से मिल जाता है, ठीक है। तो ये आराम से आपको मिल जाएगा फ्री स्टेट में, क्योंकि रिएक्टिविटी लो होती है, ऑक्साइड कार्बोनेट जल्दी बनाते नहीं, इसलिए फ्री स्टेट में ये मिल जाते हैं। अब हम लोग तो minerals का डिस्ट्रीब्यूशन भी कर लिए, रिएक्टिविटी। अब हम लोग जब minerals मिल जाएगा तो उसका इनरिचमेंट करेंगे। अब मान लें कि कहीं minerals है, ठीक है, उसमें से अगर हम लोग ओर को आइडेंटिफाई कर ली कि हाँ यहाँ पे आयरन ओर है, तो यहाँ पे आयरन यहाँ पे हम प्रॉफिटेबली एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, ओके। लेकिन मान लें कि कहीं पे आयरन ओर हमको मिल रहा है, वहां पे 20% है, ठीक है, तो 20% में भी तो इकोनॉमिकली वायबल नहीं होगा ना। 1 kg निकालने बैठेंगे तो 20% निकलेगा, जब उसको मशीन में जाके उसको निकालने बैठेंगे तो 20 ही ग्राम निकलेगा 1 kg पे। तो अब क्या करेंगे, 200 ग्राम ही निकलेगा, सॉरी। तो अब हम लोग क्या करेंगे, उसको और थोड़ा सा रिफाइन कर दें, मतलब अभी ores को ही इस तरह का हम लोग रिफाइन कर दें कि उसकी जो इम्प्योरिटीज है उसको और कम कर दें, तो उससे ये हो जाएगा कि जो उसका 20% पे था वो 70-80% पे लेके चले जाए, जो उसमें इम्प्योरिटी थी उसको और थोड़ा सा कम कर दिया जाए। अभी हम लोग उसको रिफाइन करने पे नहीं गए, अभी हम लोग उसको जो अदर minerals उसमें मिट्टी मिले हुए हैं उसको ही हम लोग कम करने में लगे हुए हैं। तो ores mined from the earth are usually contaminated with a large amount of impurity such as soil, sand etcetera are called gangue, ठीक है। तो जैसे कि आयरन ओर है Fe2O3, ठीक है, ये हमें कहीं मिला, ठीक है, ये इसका परसेंटेज है 20%, बाकी का 80% क्या है, तो अदर minerals हो सकते हैं इसमें जो हमारे काम का नहीं है। आप काम का तो होता है, लेकिन मान लें एल्यूमिनियम ऑक्साइड भी इसमें मिला हुआ है, ठीक है, हम सिलिकॉन ऑक्साइड भी मिला हुआ है, ठीक है, तो सैंड हो गया, और भी बहुत अलग अलग टाइप के इसमें मिले हुए हैं। हमें इस सब से मतलब नहीं है, हमें तो मतलब बस इससे है ना। तो ऐसा किया जाए कि ये वाला का इसको हटाया जाए, ठीक है, ये जो इम्प्योरिटीज है इसको हटाया जाए, तो ये इसका जो परसेंटेज है ये ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। अगर इस 80% है, इसमें से अगर हम 70% को हटा देते हैं तो 10 ही परसेंट रह गया। अब पता चला कि ये 70-80% तक का, 70-80% तक का इसका कंसंट्रेशन बढ़ गया, परसेंटेज में आयरन ऑक्साइड तो काफी अधिक बढ़ जाएगा, तो इस कारण से इसको हम लोग निकालना काफी आसान हो जाएगा। और जो ये इम्प्योरिटीज मिले हुए रहते हैं इसको कहते हैं गैंग, GANGE, काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसको आप ध्यान रख सकते हैं। जो भी इम्प्योरिटीज मिले रहते हैं ores में, ठीक है, तो उसको हम लोग गैंग कहते हैं। They are separated on the basis of difference between the physical और chemical properties of gangue and the ore. अब इसको हम मैंने बोल दिया कि इसको अलग करना है, तो अलग होगा कैसे? तो आयरन ऑक्साइड जो है Fe2O3, ये आयरन का ओर है, इसका प्रॉपर्टी, फिजिकल प्रॉपर्टी कुछ और होगा, और जो बाकी जो मिट्टी इसमें मिले हुए हैं उसका फिजिकल प्रॉपर्टी कुछ होगा। तो इसी के फिजिकल प्रॉपर्टीज के डिफरेंस पे हम लोग इसको इसको सेपरेट करते हैं। जैसे कि Fe2O3 होता है, ये थोड़ा सा मैग्नेटिक होता है, ठीक है, तो इसको मैग्नेटिक होने के कारण इसको मैग्नेटिक रोल पर चलाएंगे तो ये मैग्नेटिक होने के कारण अलग सेपरेट हो जाएगा, बाकी जो है इम्प्योरिटीज अलग हो जाएगा। कुछ जो है ores होते हैं वो वाटर सोल्यूबल हो जाते हैं, तो उसको वाटर में डिजोल्व किया जाएगा तो वाटर सोल्यूबल होने के कारण वो उसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। कुछ जो होते हैं वाटर से डेंसिटी डिफरेंस के कारण फ्लोट फ्लोटेशन करते हैं, झाग उसमें उत्पन्न करते हैं, तो minerals जो है उसमें झाग के साथ निकल के सेपरेट करते हैं। तो अलग अलग केमिकल और फिजिकल तरीका होता है, कुछ कहीं पर उसको फिल्टर किया जाता है, तो अलग अलग तरीके से गैंग्स और ओर को हम लोग अलग करते हैं, ठीक है। तो ओर जो है के अंदर में ही गैंग होते हैं, एक तो मेन पार्टिकुलर ओर हो गया, साथ में गैंग जुड़े रहते हैं, जो उसमें इम्प्योरिटीज होते हैं उसको हम लोग गैंग कहेंगे। तो इसी तरह को अलग करने का जो पूरा प्रोसेस है इसको कहते हैं enrichment of ores. Ores की जो परसेंटेज, जो पार्टिकुलर जो हमें चाहिए उसकी परसेंटेज को हम लोग बढ़ाते जाते हैं, ठीक है। तो इसी को कहते हैं enrichment of ores. Thank you very much. Video आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।